से ओप सब आईयो पाफ सब अच्छे होगे और मैं भी अच्छी हूँ तो गाइस जैसे कि आपको पता है कि लागडाउन लगा हुआ है और हम कहीं बाहर नहीं जा सकते तो हम घर पे ही ना आपने बालों का जैसे कि हाथों पैरों के बालों को रिमूव करते हैं जाए वो वैक्स करते हैं जाए वो क्रीम का यूज करते हैं तो उसको करने के बाद ना हमारी स्कीन पे बहुत सारे इफेक्टे दिखने लगते हैं जैसे कि रेटनेस होना खुझली होना इचनेस होना और बहुत सारी प्र मुझे लगा कि मुझे कुछ ऐसा समाधान खोजना चाहिए जैसे मैं हेयर रिमोवर क्रीम यूज करूँ तो मुझे पे कोई भी गलत इफेक्ट ना पड़ाई जैसे खुजली या रेटनेस ये सब चीजे ना हो मेरे पे तो मैंने क्या किया मैंने फाइनली मुझे इसका समाध हो गया था इसकीन तो वह सॉफ्ट हो गई और खुजली जो भी प्रॉब्लम थी सारी सॉल्व हो गई तो गाइस म्यूट का यूज ना आफ्टर हेर रिमोवर करते हैं और गाइस इसके यूज से ना प्येस लेवल मेंटेन रहता है प्लस आपके इसकीन के डीप में जाके य हंडिर परसें नेच्रूरल है गाइस इसमें आपको मिल जाता है लेवेंडर ओयल जोजबा आयल विटामीन ई और एलोवेरा और गाइस इसके यूज करने से ना सच में गाइस क्या बताऊ मैं मुझे तो इससे प्यार हो गया तो आपको जरूर आज माना चाहिए यह आपको